नमस्कार इलेक्शन 2020 में युवाहों के दिल के धड़कन बन चुके आनंद प्रियदेव की चर्चा आजकल पूरे बिहार में हो रही है कई लोगों ने पूछा कि बिहार में हर बात तो जात से शिरु होती है इस आनंद प्रियदेव की जात क्या है तो ऐसी लोगों को बड़ी वीनमृता के साथ मैं कहना चाहूंगी कि देखो वोट न देना हो मत दो अगर अशिक्षार अनचार के गंदे नहाले में नहाते रहना हो कोई बात नहीं लेकिन आनंद की जात न पूछना क्योंकि सुख संब्रिधी लाने वालों की कोई जात नहीं होती सारे जगत को खुश्बू से महकाने वाले पुश्पों की कोई जात नहीं होती मात्री भूमी पर मर मिटने वाले भगत सिंख सुख देव जैसे फालादों की कोई जात नहीं होती वैसे तो चदमवेश में दलाल हमेशा से घुमते आए हैं चंद सिक्कों के लोग में समाज को जाती और धर्में बाटते आए हैं लेकिन सावधान रहना प्रजातंतर के मालिकों इस 2020 इलेक्शन में अगर कोई भी व्यक्ति आपको जाती और धर्म की दुहाई देकर बर्गलाने आए तो समझ लेना कि वो दीमक आपकी और आपके बच्चों की किस्मत चाटने आया है जैसे कि जब आपका बच्चा बिमार पड़ता है तो से मौत के मुझ से निकालने वाले डाक्टर के आप जात नहीं पूछते आपके बच्चों को जो अच्छी शिक्छा दे इनसान बनाता है उस शिक्छा की आप जात नहीं पूछते उसी तरह से आपके रेकिस्तान बन चुकी बूमी पर जो विकास की गंगा बहाने को आतुर है उस उम्मिद्वार की आप जात ना पूछना जात के खूटे में बंद कर अपने बच्चों का भविश्य हनकार मैं मत करना जात रूपी दा रूपी कर मा बहनों की इच्चत निलाम ना करना देखो अगर देख सको तो आनंद की योग गिता देखना जो मेरे साथ वो मेरा हाथ कहने वाले आनंद के इरादी देखना याद है आपको अपने बुजुर्गों का आशिरवाद खुश रहो आनंदित रहो सब के चहरे पर मुस्कान लाने वाले आनंद की वी देखो जात पूछ कर अपने बुजुर्गों के आशिरवाद को अपमारित ना करना आनंद हम सब की जरूरत है नवादा गोविंद पूर ही नहीं आनंद तो समस्त बिहार की सम्रिद्धी का शुभ मुहूरत है जै आर सिडी तै आर सिडी आनंद भाईया के बढ़िया